हेलो दोस्तों, मैं Saurabh malik आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के ONLINE practice test में हम देखने वाले हैं भूगोल के 40 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइए। 40 में से आप कितने सही कर पा रहे हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से आपको Daily online practice test की वीडियो, साथ ही साथ मैथ और Reasoning की वीडियो भी मिलती रहे, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों एक लाइक जरूर किया करें वीडियो को, इसी से मोटिवेशन मिलता है आपके लिए Daily online test लेके आने का। और शेयर भी जरूर किया करें अपने व्हाट्सएप और अपने फेसबुक ग्रुप में, ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे। पाँच से छः सेकंड में आप नीचे उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों जितने भी अभी तक टेस्ट अपलोड हुए हैं वो सारे के सारे मैंने एक playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है लिंक, तो वहाँ से जाके आप वो सभी टेस्ट भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। तो ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन रहेगा, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। दोस्तों बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू, असम हिमालय का विस्तार है। तो टू का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, हिमालय में हिमरेखा निम्न के मध्य होती है। और थ्री का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? तो इसका आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए, जितने भी स्टूडेंट अभी इस वीडियो को देख रहे हैं। तो बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पे ऑप्शन ए लगा रहे हैं तो very good, right answer A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे पुरानी है? तो ये भी आप जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में, क्योंकि बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये। और यहाँ पे फाइव का राइट आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। तो सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है।
तो दोस्तों सातवें का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, थालघाट, भोरघाट, पालघाट दर्रे अवस्थित हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, प्लीज़ टेस्ट को बस एंड तक लगाना है। ठीक है, तो एट का राइट आंसर बिल्कुल सही है, डी राइट आंसर हो जाएगा। भारत की सबसे लंबी नदी, देखिए हर एक बच्चे को पता होगा और इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए बस। जी बिल्कुल सही, यहाँ पे राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है, अलकनंदा एवं भागीरथी नदियाँ किस स्थान पर आपस में मिलकर गंगा नदी का नाम पाती हैं? तो ये भी बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर टेस्ट पसंद आ रहा है ना तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। टेन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो ग्यारहवें का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो बारहवें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पे बिल्कुल सही अगर आप थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी लगा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली अवस्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन। और फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, गोदावरी नदी का उद्गम स्थान है। तो दोस्तों यहाँ पे सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है?
तो यहाँ पे 17 का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18, सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही आसान सा है। 18 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर 19, ब्राह्मणी किसकी सहायक नदी है? तो बिल्कुल सही है, 19 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20, कावेरी नदी गिरती है। तो दोस्तों 20 का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। तो दोस्तों 21 का राइट आंसर बिल्कुल सही ऑप्शन डी हो जाएगा, ये तीनों नदियाँ, ठीक है, पश्चिम की ओर ही बहती हैं। तो क्वेश्चन नंबर 22, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो बिल्कुल सही है, 22 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23, जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो 23 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? तो मैं आशा करता हूं कि आप में से हर एक स्टूडेंट इसका आंसर दे सकता है। तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन रहेगा। 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बिल्कुल सही। ठीक है भाई, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। 25, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इनमें से देखिए कौन सा सुमेलित नहीं होगा। तो यहाँ पे बिल्कुल सही है, 25 का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताएं। दोस्तों अगर आपको टेस्ट अच्छा लग रहा है ना तो प्लीज़ यार एक लाइक जरूर कर दीजिएगा।
तो बिल्कुल सही यहाँ पे 26 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 27 थोड़ा जूम इसको कर लेते हैं हम। तो 27 है आपका, गांधी सागर, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों 27 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 28, अलमाटी बांध किस नदी पर बना है? तो बिल्कुल सही है 28 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों बिल्कुल सही है 29 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 30, और देखिए बस आपके 10 क्वेश्चन और रह गए हैं, तो बिल्कुल एंड तक लगाइए टेस्ट को। भारत की सबसे, अ, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो तीसवें का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, टिहरी बांध परियोजना में निर्मित जलाशय का नाम है। तो 31 का राइट आंसर जो रहेगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा राइट। ठीक है भाई, 32, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो बिल्कुल सही है, 32 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33, बगलिहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी पर की जा रही है? तो बिल्कुल सही है, 33 का राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वनों का आवरण आवश्यक, आवश्यक है? तो बिल्कुल सही है, 34 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35, देश में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस राज्य में है?
तो 35 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36, कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य है। तो बिल्कुल सही है यहाँ पे 36 का राइट आंसर भी आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, किस राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के सबसे कम भाग पर वनों का विस्तार पाया जाता है? तो यहाँ पे 37 का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, फूलों की घाटी स्थित है। तो दोस्तों 38 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39, दलदली अवस्था सॉरी अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहा जाता है? तो बिल्कुल सही, 39 का राइट आंसर ए हो जाएगा। Question number 40, last question आज का, सुंदरी वृक्ष कहाँ बहुतायत मात्रा में पाया जाता है? तो 40 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो दोस्तों आपका स्कोर कितना रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए। इनके सभी के आंसर मैंने नीचे यहाँ पे दे दिए हैं इस Pdf.